Good morning दोस्तों, मेरा नाम Sandeep Kumar Reddy from Ingenious Competitive Training Academy. आज मैं आप लोगों को जो भी Government of India Ministry of Railway से जो कि काफ़ी लोग RRB NTPC के लिए अप्लाई किया हुआ है, उसका कंसर्निंग जो भी एम्प्लॉयमेंट नोटिस के बारे में मैं बताने जा रहा हूँ। जिन्होंने अप्लाई किया वन ऑफ 2019 में नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरीज में, जैसे कि ग्रेजुएशन या अंडर ग्रेजुएशन या ट्वेल्थ स्टैंडर्ड पे जो जिसने जिसने अप्लाई किया उनका अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं। जैसे कि NOTIFICATION number zero one slash two zero one nine जो इशू हुआ था 28 फरवरी 2019। Applications were invited for various post of non technical popular categories, graduate and undergraduate. The scrutiny of application has been completed and candidates can view the status of their application. Already पूरा स्क्रूटनी हो गया, सब कुछ किया गया है। अभी जो भी सिलेक्शन स्टेटस है प्रोविजनली एलिजिबल है या रिजेक्टेड है, जैसे कि जो भी लिंक प्रोवाइड किया नीचे, उस लिंक के हिसाब से आप लोग अगर जाएंगे, SMS and email will be sent to the candidates registered mobile number and email जो भी दिया गया है, जो भी रजिस्टर्ड ईमेल है और या मोबाइल नंबर पे आपको मैसेज आ जाएगा। जो भी status of application can be viewed by entering the application registration number, जिन्होंने एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन नंबर जिनके पास है और date of birth of the candidate, ये दोनों टाइप करके उसके अंदर the link will be active from twenty first September two thousand twenty two तीस सितंबर टू थाउजेंड नाइनटीन, यानी ये दस दिन तक आप लोगों के पास ये लिंक जो है एक्टिव रहेगा, उसके बाद ये लिंक एक्टिव नहीं रहेगा। अगर आपको अपने एप्लीकेशन स्टेटस अगर चेक करनी है तो आप लोग नीचे दिया हुआ लिंक में जाके आराम से एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डाल के चेक कर सकते हैं। While every care has been taken in preparing the list of provisionally eligible candidates, RRB reserves the right to rectify any advertisement error or typographical or printing mistake. RRB regrets inability to entertain any correspondence from eligible candidate. ये RRB कोई रिस्पॉन्सिबल नहीं होगी जिनका अगर इनएलिजिबल है। Candidature of all the eligible candidates is purely provisional and is liable to be cancelled at any stage of the process or thereafter. In case of any inconsistency or deficiency furnished by them, अगर कोई माल प्रैक्टिस करता है या कोई अपना कुछ भी अगर गलत इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड किया गया है, जिनके पास अगर ग्रेजुएशन नहीं है, डिग्री इंटरमीडिएट नहीं है, उन लोगों को कभी भी RRB निकाला जा सकता है। Important, be aware of touts who try to misguide candidates with fake promises of appointment. ये एक कॉशियस चीज़ है, किसी से भी आप लोग पैसा देना या पैसा लेना गलत काम पे इन्वॉल्व मत हो जाइए। हम आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट करवा देंगे, ये सब चीज़ें बिल्कुल नहीं होता। Only on the merit basis होता है, ये काफ़ी जिनाइन होता है। कुछ भी आप लोग इस चीज़ में मत पड़िएगा।
Candidates are advised to refer only to the official websites of RRBs for the latest updates on the recruitment process. आप लोग दूसरे साइट्स में मत जाइए, आरआरबी साइट्स के थ्रू ही आप लोग जो भी करना है करिएगा। ये साइन किया हुआ है आज के दिन 16 सितंबर 2020। शायद आप सब लोगों के लिए ये एक गुड न्यूज़ है। Thank you. अच्छा लगे तो एक बार आप लोग मेरा प्लेलिस्ट में जाइए, आपको काफ़ी 1200 वीडियो आपको देखने को मिलेगा, अलग-अलग क्वेश्चन पेपर्स। अगर आपको एक बार जाने के बाद पता चलेगा उस, इस चैनल के अंदर क्या है। Thank you, have a good day, have a great life.